आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को इलाहबाद हाई कोर्ट ने बड़ी राहत दी है रामपुर में दर्ज चोरी के मामले में उनकी गिरफतारी पर इलाहबाद हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है साथ ही यूपी सरकार को नोटिस भी जारी किया है इससे पहले इस मामले में कुछ दिन पहले पुलिस ने आजम खान के विधायक बेटे अब्दुल्ला के दो सहयोगी अनुवार और सलीम को गिरफतार किया था इसके बाद उनकी निसान देही पर जोहर उनिवर्सिटी में च्छापा मारा गया था जहां परिसर की जमीन में दभी नगरपालिका की सफाई मसीन मदर्सा आलिया से चोरी की गई हजारों किताबें और कई अलमारी बरामत करने का दावा किया गया था इसको लेकर रामपु नगरपालिका के रिकार्ड खंगालने के लिए आज भी पुलिस ने वहाँ पर पहुच कर चोरी से जुड़े मामले में रिकार्ड देखे साथी करमचारियों से पूस्ताज भी की हाला कि पुलिस की तरफ से ये नहीं बताया गया है कि जाच में क्या निकला ब्यूरो रिपोर्ट दा लीडर हिंदी